लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए Tv1India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
Navi Mumbai में लॉकडाउन का छठवां दिन, भीड़ और वाहनों को रोकने पुलिस ने बनाया चेक पोस्ट। Navi Mumbai में कोरोना Curfew के लिए जारी लॉकडाउन का छठवां दिन आंशिक तौर पर सक्रिय लेकिन बेहद उदासी भरा रहा। जीवन आवश्यक वस्तुओं की किल्लत न हो इसके लिए सोमवार को जहां वाशी की फल, सब्जी और अनाज मंडी पूरी तरह चालू रही, वहीं शहर के अन्य हिस्सों में दुकान और प्रतिष्ठान पूरी तरह बंद रहे। यह नजारा थाने बेलापुर हाईवे का है। आप देख सकते हैं जिस हाईवे पर हर दिन हजारों गाड़ियां चलती हैं उस पर केवल अति आवश्यक सेवाओं वाले वाहन ही दौड़ते नजर आ रहे हैं। Curfew के चलते कारोबारी प्रतिष्ठानों पर भी सन्नाटा छाया हुआ है। खारघर के इस हीरानंदानी सेंटर को ही देख लीजिए, यहाँ हर समय भीड़ रहती है, लेकिन अब यहाँ खामोशी पसरी हुई है। खारघर रेलवे स्टेशन, बेलापुर, जुई नगर और सानपाड़ा रेलवे स्टेशन को भी देख लीजिए, जहां अक्सर यात्रियों का हुजूम उमड़ता है, वहां एक भी इंसान देखने को नहीं मिल रहा। लगातार छह दिनों से जारी लॉकडाउन का असर सामान्य मजदूरों पर किस तरह पड़ रहा है, आइए हम आपको वह भी सुन।
सुबह आते टाइम रास्ते पे तो पुलिस ने आ रहा है, कहाँ जा रहा है? मैं बोला काम पे जा रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
पहला मैं धीरे धीरे चल रहा था, वो पीछे से आके ऐसे मार के वो आगे चले गया।
हम्म।
फिर बाद में पूछा कहाँ जा रहा है? मैं बोला काम पे जा रहा हूँ।
हम्म।
फिर उनको लेटर दिखाया, फिर बोला जाओ जाओ।
तकलीफ आ रहे हैं। अभी दो तीन दिन से तो मैं घर पे ही था, तो अभी आज बोले अभी कंपनी से जो फोन आया तो बोला तुम कैसे भी करके जाओ और ये लेटर दिया है, कोई भी आपको रुकाएगा नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सेक्टर सेक्टर पाँच से।
सेक्टर पाँच से कोई गाड़ी वाड़ी नहीं मिला? ऑटो
नहीं ना गाड़ी आता, फोन किया था, बोला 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 आओ आके लेके जाओ बोला।
ऑटो वगैरह कोई नहीं?
ऑटो वीटो नहीं ना, नहीं आता ऑटो वाले।
हॉस्पिटल नहीं चलता था सर, वो भी बंद है।
वो भी बंद है? नहीं, ये वहीं से मतलब बाईस तारीख से ही बंद है।
हाँ, उसी दिन से। हाँ।
इस बीच कुछ लोग मानव सेवा का धर्म निभाते हुए मजदूरों और पुलिसकर्मियों को खाना बांट रहे हैं ताकि उन्हें राहत मिल सके। यह बेहद जरूरी है क्योंकि अधिकांश मजदूर और कामगार वर्ग के लोग ऐसे भी हैं जो काम धंधा बंद होने से परेशान हैं, उनके पास पैसे तक नहीं हैं। वहीं पुलिसकर्मी और महानगर पालिका अधिकारी जान का जोखिम लेकर लोगों को सेवाएं देने में लगे। ऐसे में इन लोगों को अन्य सेवाएं देना राहत का बड़ा जरिया बन रहा है। Bureau report, Tv1 India.